अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम एक प्रोफेशनल टाइप में File Manager के बारे में जानते हैं। सिंपली आपको प्ले स्टोर में Solid Explorer सर्च करना है, Solid Explorer, और इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस इसका होगा। आप इसे जूम इन जूम आउट कर सकते हैं जिस तरह आपको सेट करना हो। और यहाँ थ्री डॉट मेनू में जाने के बाद आपको कुछ ऑप्शंस यहाँ नज़र आ जाएंगे। और ये विथ एड्स है, फ्री वर्जन, आप इसे विथ एड्स भी यूज़ कर सकते हैं। विदाउट एड्स अगर आपको चाहे तो उसे सिंपली ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में सिर्फ इसे आप इसे परचेस कर सकते हैं। और यहाँ कुछ कैटेगरी वाइज आपको नज़र आएगा, recent files, photos, music, videos, documents, applications. और एक बात इसमें ट्रैश बिन भी है। कोई चीज़ आप अगर डिलीट कर रहे हैं फिर उसे अगर आप रिस्टोर करना चाहते हैं तो ट्रैश बिन में आने के बाद आप उसे रिस्टोर कर सकते हैं। हिडन फोल्डर्स भी है, कोई फोल्डर अगर आप हाइड करके रखना चाह रहे हैं तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। और एक इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि हर फोल्डर में आप व्यू ऑप्शन अलग-अलग से आप चूज़ कर सकते हैं। किसी भी फोल्डर को ओपन करने के बाद आप यहाँ से थ्री डॉट मेनू में आने के बाद व्यू ऑप्शंस को आप सेलेक्ट कर लें कि किस तरह इस फोल्डर को रखना है। सेलेक्ट करने के बाद ये जो नीचे आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है ओनली this folder, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसे आपको मार्क कर, इसे आप मार्क कर देंगे तो वो सिर्फ उसी फोल्डर के लिए होगा। तो इस तरह इसे आपको मार्क कर देना है। उसके अलावा दूसरे फोल्डर में आपको दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना है, तो यहाँ से आपको ये दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ आप इसे मार्क कर देंगे तो उसी तरह उस फोल्डर के लिए सेपरेट सेपरेट हो जाएगा। और एक और अच्छी बात यह है इसमें कि किसी भी फोल्डर को सेलेक्ट करने के बाद आप इसमें GalleryMode भी चूज़ कर सकते हैं। व्यू ऑप्शंस में आने के बाद GalleryMode ये जो है, कोई पर्टिकुलर आपका फोल्डर है जिसमें आप इमेजेस रखते हैं तो उस इमेज वाले फोल्डर को आप GalleryMode दे दें, वीडियोस वाले फोल्डर को आप GalleryMode दे दें, ओनली फॉर this folder आप कर दें, तो यहाँ से ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन आपको मिलेगा। तो बस आज के लिए इतना ही। जो नए अहबाब आ रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम।